पौडी तु सच्चा साहिव सच है, सच सच्चे भावे, जो तुद सच सलह दे तिन जम कंकर नेड़न आवे, तिन के मुख दर उजले, जिन हर हर्दे सच्चा भावे, कुडियार पिछाहा सट्या, कूड हर्दे कपट महा दुख पावे, मुह काले कुडियारिया, कुडियार कूडो होई जावे हे सत्य के पुझ परमातमा, तु सदेव सत्य है, उस सत्य के पुझ को सत्य ही प्रिया लगता है, हे सत्य सबरूप प्रभू, जो जो प्राणी तेरी परशंसा करते हैं, यमदूत उनके निकट नहीं आता, जिनके हिर्दे को सत्य प्रभू अच्छा लगता है, उनके मुख उस धकेल दिये जाते हैं मन में जूठ इवं छलकपट होने के कारण वह महाकस्ट सहन करते हैं जूठों के मुख सत्ते के दर्वार में काले होते हैं जूठे केवल जूठे ही रहते हैं सलोक महला चार सत्त गुर धर्ती धर्म है तिस बिच जेहा को बीजे तेहा फल पाई गुर सिखी अमरित बीजया तिन अमरित फल हर पाई औना हलत पलत मुख उजले होई हर दर्गह सची पेनाए इकना अंदर खोट नित खोट कमाव है ओ जेहा बीजे तेहा फल खाई जा सत्त गुर सराफ नदर कर देखे सुआब गीर सब उघड आए ओई जेहा चित वह नित तेहा पाई ओई तेहो जेहे दै बजाई नानक दूही सिरी खसम आपे बरते नित कर कर देखे चलत सवाई सत्त गुरु धरम की धरती है उसमें जैसा कोई बीज बोता है वैसा ही फल प्राप्त करता है गुरु के सिख नाम अमरित बोते हैं एवं इश्वर को अपने अमरित फल के परलोक में उनके मुख उजवल होते हैं प्रभु के सच्चे दर्वार में उनको मान सम्मान मिलता है कुछ लोगों के मन में कपट होता है और वह सदेव ही कपट कमाते हैं जैसा वहवोते हैं वैसा ही फल खाते हैं क्योंकि जब सराप सत्गुरु जी दूर दृष्टी से द जाते हैं जैसी उनके हर्दय की भावना होती है वैसा ही उन्हें फल मिलता है प्रभू परमेश्वर के द्वारा वे उसी तरहें पुरुस्कृत अथवा त्रिस्कृत होते हैं किन्तु हे नानक प्राणी के क्या वश ये तमाम कोदुक इश्वर आप हमेशा करके देख रहा है और दोनों तरफ गुर मुखों एवं सवार्थियों में सवयम ही इश्वर विद्यमान है महला चार एक मन एक बर्तदा जित लगे सो थाई पाई कोई गल्ला करे घनेरिया जै घर बत होवे साई खाई बिन सत गुर सो जीना पवे अहंकार न विच्चह जाई अहंकार यानो दुख भुख है हाथ तडः घर घर मंगाई कूड ठगी गुच्छी ना रहे मुलमा पाज लह जाई जिस होवे पूर्व लिखिया तिस सत्गुर मिले प्रभ आई जू लोहा पारस भेंथिये मिल संगत सुवरन होई जाई जननानक के प्रभतू धनी जू भावे तिव्व हो रहा है जिस किसी से वह जुडता है उसमें वह सफल हो जाता है प्राणी चाहे अधिकतर बाते करे परंतु वह वही चीज खाता है जो उसके घर में विद्यमान हो सत्गुरु के अतिरिक्त ज्यान प्राप्त नहीं होता ना ही अहंकार भीतर से जाता है अहंकारी जीवों क दुख एवं भूख सताते हैं वह अपना हाथ फिला फिला कर दुआर दुआर मांगते फिरते हैं जूट एवं छल छिफे नहीं रहते उनका फाज का मुलमा उतर जाता है पूरव कर्मों के अनुसार जिनके भले संसकार लिखे हुए हैं उन्हें पूरण सत गुरु मिल जाते हैं जैसे पारस के सपर्ष से लोहा सोना बन जाता है वैसे ही गुरु की संगती से मिलकर मनुष्य अनमोल बन जाता है हे नानक के प्रभू जीवों के वश में कुछ नहीं तु सबका मालिक है जैसे तुझे भला लगता है वैसे ही तु जीवों को चलाता है पौडी जिन हर हिर्दे से विया तिन हर आप मिलाए गुण की साज तिन सिंकरी सब अवगन शब्द जलाए आवगन विकन पलरी जिस देह से सच्चे पाई बली हारी गुर आपने जिन आवगन मेट गुण पर गटी आए बड़ी बड़ी आई बड़े की गुर्मुख अला जिन पराणियों ने हिर्दे में इश्वर जी का सिमरन किया है उन्हें इश्वर अपने साथ मिला लेता है मैं उनके साथ गुणों की सांज करता हूं और शब्द द्वारा अब गुणों को जलाता हूं घास फूस की भाती पाप सस्ते खरीदे जाते हैं केवल वही गुण जिसे वह सत्य सबरूप परमात्मा परदान करता है मैं अपने साथ गुरू पर बलिहारी जाता हूं जिन्होंने पाप मिटा कर मुझ में गुणों का परकाश कर दिया है जो पराणि साथ गुरू के समक्ष होता है वही महान प्रभू की महिमास्तूती करने लग जाता है सलोक महला चार सतगुर विच बड़ी बड़े आई जो अन दिन हर हर नाम ध्यावे हर हर नाम रमत संच संजम हर नाम में हीत्र पतावे हर नाम तान हर नाम दिवान हर नामों रख करावे जो चित लाई पूजे गुर मूरत सो मन इच्छे फल पावे जो निंदा करे सत्गुर पूरे की, तिस करता मार दिवावे, फिर ओह बेला ओस हाथ ना आवे, ओह आपना बिज्या आपे खावे, नर्क घोर मुह काले खड़िया, जी तसकर पाई गड़ावे, फिर सत्गुर की सरनी पावे, ता उपरे जा हर हर नाम ध्यावे, हर बाता एवे भावे, सत्गुरु में यही महान गुण है, कि वह हर समय भगवान जी के नाम का ही ध्यान करता रहता है, भगवान जी के नाम का जाप ही, सत्गुरु की पवित्तरता एवं संयम है, वह भगवान जी के नाम से ही त्रिप्त रहते हैं, भगवान जी का नाम उनका बल ह और भगवान जी का नाम ही उनकी सभा है जो व्यक्ति शर्धा से गुरु मूर्ती की पूजा करता है वह मनोवांचित फल प्राप्त करता है जो मनुश्य पूरण सत्गुरु की निंदा करता है उसका करतार विनाश कर देता है वह अवसर उसे दुबारा नहीं मिलता जो कुछ उसने बोया है वह सवयम ही सेवन करता है जैसे चोर को गले में रसी डाल कर ले जाया जाता है वैसे ही मुह काला करके उसे भ्यानक नर्क कुंड में डाला जाता है जब वह दुबारा सत्गुरु की शर्ण लेता है और भगवान जी का नाम सिमरन करता है तो वह भ्यानक नर्क से पार हो जाता है नानक भगवान जी की महिमा की बाते कह कर सुनाता है चूकि विश्व के रचाईता भगवान जी को ऐसे ही भला लगता है महला चार पूरे गुर का हुकमना मन्ने ओह मन मुख अज्ञान मुठा विख माया ओस अंदर कूड कूडो कर बुझे अन होंदे जगडे दै ओस दे गल पाया ओह गल फरोसी करे बहु तेरी ओस दा बोल्या किसे न भाया ओह घर घर हंडे जू रन दोहागन ओस नाल मुख गुर मुख होई से अलिपतो बरते ओस दा पास छट गुर पास वह जाया जो गुर गोपे आपना से भला नाही पंचह ओन लाहा मूल सब गवाया पहला अगम निगम नानक अक सुनाए पूरे गुर का वचन उपर आया गुर सिख बढ़ियाई भावे गुर पूरे टी मन अह बेला हतना आया